गाइस आप सभी का स्वागते चीटिये 5K के एक और गेमप्ले में आज मैं काफी दिनों बाद यहाँ पर जिम करने आया हूँ यहाँ तक कि आप देख सकते हो मैं कितना ताकतवर लग रहा हूँ पर यह चुपचा फोटोस क्यों ले रहा है अब मेरे पर गुस्ता होने लग गया सैद इसको नहीं पता मैं कितना तकतवर हूँ अब मेरे को यहाँ से बाद गया माइकल के घर जाना होगा मेरे को उससे कुछ काम है देखो मेरी कार आ गई पर इस सादमी को क्या हुआ लोगो इसको डराता हूँ देखा बेचारा डर गया यार यह कार कितनी सांदार है और तेज भाग रही है पर लोग पागल हो गई क्या राश्ते में खड़े हुए मेरे को तो कार को चला कर मज़ा आ रहा है यार यह तो हवा में उचल रही है लोगो स्पीड और बढ़ाता हूँ नाई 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 धत तेरी की मेरे तो हवा में उचल गया और लगता है मेरी हड़ी तूट गई अबे नाई ना यार मेरा एक पेर का गया मेरे सरीर को तो नजा लग गई और मेरे लगना हो गया अब मेरे को उच्छल कर कार तक जाना होगा पर मैं हमेशा इसा नहीं रह सकता मेरे को कुछ करना होगा चलो कार में बेट कर डोक्टर के पास चलते मेरा एक दोस्त है साइड वो पेर वापस उगा दे मेरको कार को तेज दोडाना होगा क्योंकि मेरा खून काफी बेच चुका है उपर से मेरको एक पेर से कार चलाना पढ़ रहा है बस अब कोई एक्सिडेंट ना हो जाए नहीं तो मुसिबत हो जाएगी बस में सुरक्सिद दोस्त के पास पहुँच जाओ देखो उसका घर आ गया मेरको यहीं पर उतरना है लेकिन उचल कर चलना काफी मुश्किल है बस थोड़ी दूर हो रहे है एक बार वाँ पहुच जाओ भाई मेरी एक तांग तूट गई में उसको ठीक कर सकता हूँ मेरको क्या करना होगा तुझे काफी सारा पेशा देना पड़ेगा मेरे पास पेशा नहीं है तो यहां से चला जा प्लीज भाई कुछ कर चल तू बाद में दे देना चलो गाईस उचल कर इसके घर के अंदर चलते हैं यह जगह इतनी अजित्यों है मेरको तो यह होस्पिटल कम और कोई लेब लग रही है पर जो भी हो इलाज तो करवाना ही होगा यहां पर चुपचाप लेख जाता हूँ सच बताओं तो मेरको डल लग रहा है बस यह कुछ गड़बट ना कर दे काश सब ठीक हो जाए अगर इनोंने गड़बट की तो बंदुक से उड़ा दूँगा ओ माई गोड यह मैं किस में बदल गया और यह नाच क्यो रहा है भाई तुने यह क्या कर दिया मेरको तेरी जान बचाने के लिए तेरा सरीर कातना पड़ा पर मेरा चेरा क्यों बदल गया वो साइड इफेक्ट है चलो गाइस बार चलते है यार मैं तो इंसान कम और रोबोट ज़्यादा लग रहा हूँ अब यह कार को क्या हुआ इसके टायर तो चोरी हो गए जो कि काफी महेंगे आते है साइड बिना टायर के यह चल जाए यार यह तो चली नहीं रही नहीं आगे बढ़ रही है मेरको इससे उतरना होगा चलो थोड़ा पेदल भागते है और कोई रास्ता भी नहीं है अब इनसे हिल्प मांगता हूँ यार यह तो डर कर भाग गए चलो इसकी बाइक छीन लेते अब मेरको जल्दी से घर जाकर डॉक्टर के लिए पेशे लाना होगा क्योंकि उसको इलाज के पेशे देने अब यह ट्रेन कहा से आ गई धत तेरी की एक बार वापस एक्षिडेंट हो गया अब क्या होगा यार मेरा तो सरीर तो भागों में बढ़ गया मैं तो खड़ा भी नहीं हो पा रहा अब मैं चलूंगा केसे देखो लोग आ गए पर कोई मदद क्यों नहीं कर रहा सब खड़े हो कर देख रहे यह आदमी तो केमरा लेकर कोटों खेचने लग गया और यह मोबाइल से वीडियो रिकोर्ड कर रहा है अरे वाँ ट्रेवर आ गया पर उसको मेरे बारे में केसे पता चला अब यह मेरे को बचा लेगा देखो इसने मेरे को कंदे पर उठा लिया अगर यह यहाँ पर नहीं आता तो मैं वही पर मर जाता क्योंकि कोई मदद करी नहीं रहा था लगता है यह इसको उतार कर इसकी बाइट चुराएगा भाइट थोड़ा जल्दी चला मेरे को काफी दर्ध हो रहा है और मेरा काफी खून भी निकल गया अरे वाँ ट्रेवर ने मेरे को यहाँ पर पहुचाई दिया अब बिना देरी किये हम लेब में चले जाते यार यह मेरे को यह से क्यों देख रहा है साइद कन्फ्यूज हो गया इस बार इनका काम पहले से ज़्यादा मुस्किल है ओ माई गोर्ड में तो काफी खतरनाक लग रहा हूँ चलो यहाँ से बार निकलते है इस बार तो मेरा उतार मेरे को काफी पसंद आया अब यह क्या होने लग गया में तो हवा में उड़ रहा हूँ अब मेरे को कहीं पर जाकर पेशों का बंदोबस्त करना होगा देखो यहाँ पर दुकान है मैं यहाँ पर डगा डालता हूँ चल बे पेशा निकाल नहीं निकाल लूँगा तू यहाँ से चला जा यार इसने बंदुक निकाल ली इसका काम तमाम करना होगा यह एक रास्ता है अब ATM से पेशे निकाल लेता हूँ ओ माई गोड यह पुलिस कहां से आ गई इनका कुछ करना होगा इन लोगों के लिए मेरा कवच काफी है अब मैं सब कुछ तबा कर दूँगा साइध इन पुलिस वालों को नहीं पता कि इनका सामना किसे इसकी तो मैं गर्दन उड़ा दूँगा ताकि यह नजारा देखकर सब डर जाए यार मैं तो आँकों से लेजर भी निकाल सकता हूँ अब इस चोपर की बारी ये बूम मैंने सब को तबा कर दिया अब डोक्टर के पास जाकर उसको उसके पेसे दे देता हूँ पर गाईस अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगाओ और चाहते हूँ मैं इसे सांधार वीडियो बनाता रहूँ तो वीडियो को लाइक करने के बाद चैनल को सब्सक्रेब कर लेना सब्सक्रेब बटन आपको स्क्रीम पर दिख रहोगा